Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर फाइव से कंटिन्यू कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो था, तो पहले मैं इंट्रोडक्शन कर दूँ कि हमारा क्या चल रहा था पिछली क्लासेस में। तो पिछली क्लासेस में हम जो है half yearly paper 2022-23 Madhya Pradesh माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल कक्षा ग्यारहवीं भौतिकी का पेपर डिस्कस कर रहे हैं। एंड अब जो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव पर हम आके रुके हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। पहला है विमीय विश्लेषण के दो अनुप्रयोग लिखिए। तो विमीय विश्लेषण के दो अनुप्रयोग बहुत सरल हैं। पहला होता है किसी भौतिक समीकरण की सत्यता की जांच करने में। ओके, तो पहला अनुप्रयोग क्या है इसका? सो इसका फर्स्ट यूज क्या है? पहला यूज है कि किसी भौतिक समीकरण की सत्यता की जांच करने में। की जांच करने में, ठीक है, पहला समीकरण, पहला यूज। और दूसरा है भौतिक राशियों में संबंध स्थापित करने में, विभिन्न भौतिक राशियों में संबंध स्थापित करने में। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर पाँच। ओके, अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या कह रहा है। इसका एक और, और में क्वेश्चन आया है, विमीय सूत्र लिखिए कार्य का और संवेग का। तो कार्य और संवेग का मैं विमीय सूत्र यहाँ पर आपको बता देता हूँ क्वेश्चन नंबर पाँच में ही और वाला क्वेश्चन। जिन लोगों ने कार्य का विमीय सूत्र लिखा हो तो कार्य का विमीय सूत्र होता है ऊर्जा का विमीय सूत्र एम एल टू टी की पावर माइनस टू और संवेग का होता है एम एल टी की पावर माइनस वन। तो संवेग का विमीय सूत्र एम एल टी की power minus one. Next question की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आया है चाल और वेग में दो अंतर लिखिए, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का पहला जो पार्ट है, ए पार्ट है, उसमें एक तरफ आपको चाल लिखना है और दूसरी तरफ आपको वेग लिखना है। तो चाल और वेग में अंतर होता है। तो चाल कैसी राशि है? अदिश, इट्स ए स्केलर, एंड वेग क्या है? सदिश, इट्स अ वेक्टर क्वांटिटी। पहली चीज, चाल जो होती है किस पर निर्भर करती है? ये पथ पर निर्भर करती है और यह पथ पर निर्भर नहीं करती है, यह प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति पर निर्भर करती है। तो दो अंतर आपके ये हो गए, और अन्य कोई भी दो लिख सकते हैं, आपके पास अलग अंतर हो तो वो भी आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवां हो गया। क्वेश्चन नंबर छठवें का पार्ट है आई जे कैप के कैप क्या है? तो I cap J cap K cap है इकाई सदिश।
ये क्या है? इकाई सदिश। किसके समानांतर? अक्षों के अनुदिश या अक्षों के समानांतर। ये अक्षों के अनुदिश इकाई सदिश है। अगला कह रहा है क्वेश्चन, न्यूटन का गति विषयक द्वितीय नियम लिखिए। हम्म, न्यूटन का गति विषयक द्वितीय नियम लिखिए। तो न्यूटन का जो गति का संबंधी द्वितीय नियम ये है कि किसी वस्तु पर लगाया गया बल उसके संवेग में परिवर्तन के समानुपाती होता है। F is directly proportional to delta P upon delta T. किसी वस्तु पर लगाया गया बल जो होता है उसके संवेग में परिवर्तन के समानुपाती होता है। ये होता है न्यूटन का द्वितीय नियम, अर्थात गणितीय रूप से F equal to delta P upon delta T. यहाँ पर आपको रोक देना था। ये है न्यूटन का गति का द्वितीय नियम। इसको थोड़ा एक्सप्लेन करके लिखूं तो मैं लिखूंगा, किसी वस्तु पर लगाया गया बल जो होता है संवेग परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। तो संवेग परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती, you mean I mean to say F is proportional to संवेग परिवर्तन की दर, दर यानी अपॉन में delta T. So F is equal to K delta P by delta T. ये है आपका न्यूटन का नियम। यहाँ पर ये न्यूटन का नियम है। F is equal to K का मान एक होता है और delta P upon delta T. Okay, so F is equal to K delta P upon delta T. F is equal to delta P की वैल्यू कितनी होती है? M V upon delta T. F is equal to M द्रव्यमान है, delta V by delta T. तो F is equals to M into A, force equals to mass into acceleration. तो ये आ गया आपके पास में। यहाँ न्यूटन का सेकेंड नियम है और ये इसका गणितीय, ये इसको गणितीय रूप से आपने इसका विश्लेषण किया है। ये इसका गणितीय विश्लेषण है एक तरीके से। इसे न्यूटन का नियम मत कहा करिए, F equal to M A. Newton का न्यूटन नियम जो होता है F is proportional to delta P upon delta T हुआ करता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि सिद्ध करिए कि संवेग में परिवर्तन जो होता है आवेग के बराबर होता है। संवेग में परिवर्तन जो होता है वो आवेग के बराबर होता है। तो बिल्कुल इसी से जुड़ा हुआ सवाल है। हम जानते हैं, और वाला प्रश्न है ये, क्या जानते हैं भाई हम? हम जानते हैं कि संवेग में परिवर्तन की दर जो होती है वो किसके बराबर होती है? बल के बराबर। अभी हमने प्रूफ किया कि बल इज इक्वल टू संवेग में परिवर्तन की दर, अभी अभी हमने निकाल दिया है। तो संवेग में परिवर्तन कितना आ जाएगा? F into delta T. तो ये क्या है भाई साहब? ये है संवेग में परिवर्तन
Such a permanent case of place.
वन फोर
और डेल्टा टी क्या है? Delta F into delta T क्या है? आवेग।
एक सौ तीस प्लस
तो संवेग में परिवर्तन किसके बराबर होगा बच्चों? आवेग के बराबर। संवेग में परिवर्तन इक्वल टू आवेग, ये हो गया। तो अब आगे है रेखीय संवेग संरक्षण का नियम बताइए। रैखिक संवेग संरक्षण का नियम, देखिए क्या होता है रैखिक संवेग संरक्षण का नियम। क्वेश्चन नंबर आठ है। क्वेश्चन नंबर आठ कहता है रैखिक संवेग संरक्षण का नियम। रैखिक संवेग संरक्षण का नियम लिखिए। बाह्य बल की अनुपस्थिति में
वो तो
की अनुपस्थिति में किसी निकाय का का संवेग संरक्षित रहता है, संरक्षित रहता है। ओके, कहाँ से आता है देखिए, किसी निकाय का संवेग संरक्षित रहता है। इसी बात को हम संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। कहाँ से आता है हम जानते हैं कि F is equal to delta P upon delta T. Okay, F is equal to delta P upon delta T. So मैं लिख सकता हूँ कि F into delta T बराबर delta P. So F into delta T का मतलब T two minus T one equal to P two minus P one. ये कंडीशन बन गई है, इसको आप समीकरण नंबर एक दे सकते हैं। अब देखिए क्या कह रहा है, अगर बाह्य बल अनुपस्थित हो, अगर बाह्य बल अनुपस्थित हो यानी बाह्य बल ना लगे, तो बाह्य बल ना लगे इसका मतलब F का मान कितना होगा, ज़ीरो। तो zero into T two minus T one is equal to P two minus P one, that is P two equals to कितना हो गया, पी वन। यानी कि इसको ऐसे समझो आप पहले, T zero into T two minus T one तो ये ज़ीरो हो जाएगा और ज़ीरो इक्वल्स टू कितना हो गया, P two minus P one. इसको हम आगे सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, P two equal to P one या you can say P one equal to P two. ये क्या है पी वन, ये है हमारे पास निकाय का प्रारंभिक संवेग, और पी टू क्या है हमारे पास, निकाय का अंतिम संवेग, अंतिम संवेग। जी हाँ, तो कंडीशन हमारे पास बन चुकी है कि निकाय का प्रारंभिक संवेग निकाय के अंतिम संवेग के बराबर होगा और ये कहलाता है संवेग संरक्षण का नियम। ओके, तो ये था हमारा प्रारंभिक संवेग इक्वल टू अंतिम संवेग, जिसको हम कहते हैं कि निकाय का प्रारंभिक संवेग जो होगा निकाय के अंतिम संवेग के बराबर होगा। ओके, और ये कहलाएगा हमारा संवेग संरक्षण का नियम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन कह रहा है सौ किलोग्राम संहति के किसी टॉप द्वारा 0.020 किलोग्राम का गोला दागा जाता है। यदि गोले की नालमुखी चाल नालमुखी चाल 80 मीटर प्रति सेकेंड है तो तोप की प्रतिक्षेप चाल क्या होगी? ये टॉप नहीं है, पहली चीज़ ये तोप है। तो हुआ क्या है कि आपने यहाँ पे किसी तोप से कोई गोला दागा है, ओके? तो क्या कंडीशन बनेगी देखिए, कंडीशन ये बनेगी प्रारंभिक संवेग इक्वल टू अंतिम संवेग, मतलब P initial equal to P final. अब दो चीजें देखिए, स्टार्ट में क्या है, M one U one plus M two U two equal to M one V one plus M two V two. भाई शुरुआत में क्या है आपके पास में कि जो 100 किलोग्राम संहिति का कोई तोप है तो तोप का द्रव्यमान कितना है 100, और तोप रुका हुआ है तो उसका वेग कितना हो गया जीरो। और शुरुआत में जो गोला है वो कितने का है, zero point zero two zero, zero point zero two zero का है ये गोला, और इसका भी वेग कितना है जीरो, क्योंकि गोला रुका हुआ है। उसके बाद जो है तोप जो है 100 किलोग्राम की है, उसका वेग आपको ज्ञात करना है, क्योंकि संवेग संरक्षित है तो प्रारंभिक संवेग जो है वो अंतिम संवेग के बराबर होगा, और plus M two, M two यानी कि zero point zero two zero, sorry यहाँ पे गलत लिख दिया मैंने, zero point zero two zero, okay. तो जिसे आप 0.02 ही लिखिए, क्योंकि 0.020 का कोई खास मतलब होता नहीं है, 0.02 ही कहलाता है। डेसिमल के बाद के जो जीरोस होते हैं उनका कोई विशेष मतलब नहीं होता। ओके, तो देखिए यहाँ पे 0.020 कर लो और इंटू we to आपको वेलोसिटी जो है कितनी दी गई है गोले की, गोले की वेलोसिटी आपको दी गई है 80 मीटर पर सेकेंड। चलिए तो देखिए यहाँ पर ये भी जीरो होगा, ये भी जीरो होगा, तो टोटल संवेग कितना हो गया, प्रारंभिक जीरो हो गया, और ये हो जाएगा हंड्रेड we, और zero point zero two zero को हम सॉल्व कर देते हैं तो 0.02 ही है ये, या ज़ीरो लगाओगे भी तो देख लो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक बटे एक हज़ार, ये ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, मतलब दो बटे सौ गुणे अस्सी, ओके। तो कितना हो गया भाई, zero equal to, zero equal to hundred V और प्लस देखो कितना आ गया, दो बटे सौ गुणे अस्सी, अस्सी गुणे दो कितना हो गया, एक सौ साठ अपॉन सौ, ओके। तो ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में, hundred V equal to minus में कितना हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स, तो v equal to minus का वन पॉइंट सिक्स अपॉन हंड्रेड। तो डेसिमल को हमको दो डिजिट और पीछे ले जाना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा ये अपने पास में, ये आ जाएगा v is equal to minus का सिक्स वन है और दो डिजिट पीछे, तो एक इसके पीछे गया और एक इसके पीछे गया, ओके, ये देखिए कितना हो जाएगा, minus zero point zero one six. Okay, negative का zero point zero one six metre per second. आप जानना चाहेंगे नेगेटिव क्यों आ रहा है, क्योंकि गोली अगर आगे जाएगी तो जो तोप है प्रतिक्षिप्त होगी पीछे की दिशा में, तो उस चीज को सूचित करने के लिए यहाँ पे माइनस साइन आ रहा है, इसीलिए इसे प्रतिक्षेप चाल या प्रतिक्षिप्त वेग भी कहते हैं। चलिए मित्रों अगले सवाल की तरफ चलते हैं, ये वाला हो चुका है। अगला है जी और जी में दो अंतर लिखिए। बहुत ही सरल सवाल आया है, जी और जी में दो अंतर। तो देखिए स्मॉल जी और कैपिटल जी, स्मॉल जी का मान जो होता है वो ग्रहों के अनुसार बदलता रहता है और कैपिटल जी का मान जो होता है वो फिक्स होता है, ये कभी बदलता नहीं है। ओके, इसकी वैल्यू जो होती है फिक्स होती है, कभी बदलती नहीं है। और क्या है, जी का मान जो होता है वो ग्रह के द्रव्यमान पर निर्भर करता है और कैपिटल जी जो है वो ग्रह के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। ठीक है ना, ये ग्रह के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, ये हमेशा फिक्स होता है। चलिए अगला, अथवा ग्रहों की गति संबंधी केपलर का द्वितीय नियम लिखिए। तो केपलर का द्वितीय नियम क्या था? केपलर का द्वितीय नियम था कक्षीय वेग संबंधी नियम, ठीक है ना। तो केपलर का द्वितीय नियम संबंधी, केपलर संबंधी द्वितीय नियम पूछा गया है। तो द्वितीय नियम क्या कहता था? द्वितीय नियम ये कहता था कि किसी भी ग्रह की जो एरियल वेलोसिटी होती है, क्षेत्रीय चाल जो होती है, वो हमेशा कांस्टेंट बनी रहती है। ओके, किसी भी ग्रह का प्लानिटरी मोशन मतलब सौरमंडल में गतिमान किसी भी ग्रह का जो क्षेत्रीय वेग होता है, ओके, अगर वो वी वेग से ट्रेवल कर रहा है, ठीक है ना, तो यहाँ पर <clears throat> दिए गए समय में जितना क्षेत्रफल कवर करेगा उतना ही क्षेत्रफल ये दूसरी जगह भी दिए गए क्षेत्रफल दिए गए समय में ट्रेवल करेगा। ठीक है ना। तो इसको हम शब्दों में लिखते हैं अच्छे से, कैसे लिखेंगे? ओके, तो देखिए यहाँ पर हम द्वितीय नियम पढ़ रहे हैं। द्वितीय नियम लिखा है, ग्रह को सूर्य से मिलाने वाली रेखा समान समय अंतरालों में समान क्षेत्रफल तय करती है। ओके, मतलब जो ग्रह है, यहाँ पर ग्रह देखिए, ग्रह को सूर्य से मिलाने वाली रेखा, ये ग्रह है अपन ने जो बनाया है, और इसको सूर्य से जो मिलाने वाली रेखा होती है, ये अपने पास क्या है, सूर्य है, और यहाँ पर ये ग्रह है। मान लीजिए ये ग्रह किसी पोजीशन पे, यहाँ से यहाँ तक आने में कितना समय लगा है, टी समय लगा है। तो टी समय में कितना क्षेत्रफल ये इसने कवर किया इस रेखा ने, इतना।
और फिर यहाँ पर मान लीजिए कि यहाँ से यहाँ तक आने का समय भी कितना लगा है? टी लगा है, ठीक है ना। तो ये क्षेत्रफल इधर पे यहाँ रखा गया है, तो दोनों परिस्थितियों में जो क्षेत्रफल होगा वो बराबर होगा, ओके। तो इसका नाम यदि आप ले लीजिए ए बी, और ये इसका सन है, सूर्य यानी सन, और ये सी है और ये डी है, तो आप क्या कहेंगे? क्षेत्रफल ए एस बी इक्वल टू क्षेत्रफल सी एस डी, क्षेत्रफल सी एस डी। तो इसको मैं पढ़ देता हूँ। द्वितीय नियम क्या कहता है? ग्रह को सूर्य से मिलाने वाली रेखा समान समय अंतरालों में समान क्षेत्रफल तय करती है। दूसरे शब्दों में ग्रहों की क्षेत्रीय चाल, जी हाँ, ये जो क्षेत्रफल समान तय करने के लिए जो चाल चली जा रही है ग्रह के द्वारा, उसको हम क्या बोलते हैं? क्षेत्रीय चाल। तो ग्रह की जो क्षेत्रीय चाल होती है वो क्या होती है? नियत होती है, सदैव नियत रहती है। इस नियम को क्षेत्रफल का नियम कहते हैं। यदि कोई दिए गए, यदि कोई ग्रह दिए गए समयांतराल में ए से लेके बी तक जाता है और उतने ही समयांतराल में सी से लेके डी तक जाता है, तो इस नियम के अनुसार क्षेत्रफल ए एस बी बराबर क्षेत्रफल ए एस डी जहां एस सूर्य की स्थिति है। तो ये है हमारा द्वितीय नियम। बहुत बढ़िया तरीके से हमने यहाँ पर द्वितीय नियम को कर लिया, इसको कहते हैं हम द्वितीय नियम, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम लिखिए। बहुत ही सरल सवाल है। क्वेश्चन नंबर टेन में हमारे पास जो न्यूटन का नियम आया है, शायद हर बच्चा इसका जवाब दिया होगा। तो न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम है कि दो पिंडों के बीच में, याद रखिएगा, दो ग्रहों नहीं, दो द्रव्यमान या दो पिंडों के बीच में लगने वाला आकर्षण बल उनके द्रव्यमान के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दोनों को मिला दीजिए, एफ इक्वल टू आ जाएगा एफ समानुपाते M one M two upon R square, और दोनों को मिलाने पर F equals to G M one M two by R square. तो ये आपके पास में यहाँ पर कहलाता है न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम, और यहाँ पर जी कहलाता है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियतांक। ये कहलाएगा सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियतांक। चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। तो ये सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण, पलायन वेग की परिभाषा एवं सूत्र लिखिए। पलायन वेग की परिभाषा और सूत्र बताना है तो वह वेग, वह न्यूनतम वेग जिससे फेंके जाने पर कोई वस्तु पृथ्वी के वातावरण से या दिए गए ग्रह के वातावरण से बाहर चली जाती है और कभी ग्रेविटेशनल जोन से, वातावरण नहीं, गुरुत्व क्षेत्र से, ओके, वातावरण एक अलग बात होती है। जैसे मान लीजिए कि ये अर्थ है और ये पृथ्वी का गुरुत्व क्षेत्र यहाँ तक है, मान लीजिए यहाँ तक गुरुत्व क्षेत्र है और इसके गुरुत्व क्षेत्र के बाहर निकल जाए और कभी वापस लौट करके ना आए, तो उस वेग को बोलते हैं पलायन वेग। हमारी धरती के लिए ये पलायन वेग होता है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड। अगर आप इस वेग से किसी पिंड को प्रक्षेपित कर देंगे, भेज देंगे, तो यह पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर निकल जाएगा और कभी भी लौट करके पृथ्वी में नहीं आएगा। तो देखिए, यदि हम पलायन वेग की बात करें यहाँ पर, तो देखिए पलायन वेग का जो परिभाषा पूछी गई है, ये यहाँ पर पलायन वेग की परिभाषा इस किताब में दी गई है। किसके कंटेक्स्ट में? धरती के कंसेप्ट में, मतलब कि अर्थ के कंटेक्स्ट में दी गई है। पलायन वेग वह न्यूनतम वेग है जिससे किसी पिंड को पृथ्वी की सतह के ऊपर फेंके जाने पर वह गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाता है तथा पृथ्वी पर वापस कभी नहीं आता है। तो ये परिभाषा एकदम सही है। और जो गुरुत्व वर्ड है एक्चुअली वो केवल पृथ्वी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, हालाँकि होता तो सब कुछ है, सभी का होता है, मगर जो गुरुत्व का शब्द है वो पृथ्वी के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। तो ठीक है, बिल्कुल चलेगा। और बट याद रखिएगा कि हर ग्रह का एक पलायन वेग होता है। केवल याद रखिएगा कि केवल पृथ्वी का नहीं, सभी ग्रह का एक पलायन वेग होता है। तो यहाँ पे पलायन वेग पृथ्वी के लिए आप परिभाषित कर रहे हैं तो वह न्यूनतम वेग जिससे कि किसी पिंड को फेंके जाने पर वह गुरुत्वीय क्षेत्र को पार करके चला जाता है और कभी वापस नहीं आता है। और इसका जो फॉर्मूला हुआ करता है पृथ्वी के लिए वो होता है v equal to under root two G R. Note कर लीजिए, इसका v equals to होता है under root two G R. ये होता है पृथ्वी के लिए इसका सूत्र, ठीक है ना। पृथ्वी के लिए इसका सूत्र होता है v equal to under root two G R. और अगर सभी ग्रहों की बात की जाए तो सभी ग्रहों के लिए इसका सूत्र होता है v equal to two, v equals to under root two capital G capital M upon R. तो ये आप हर एक ग्रह के लिए इस चीज़ को पुट कर सकते हैं। और यदि पृथ्वी के लिए बात करेंगे तो v equal to under root two G R, okay, और यहाँ पर sorry two G capital R, और यहाँ पर आप जो है वैल्यू रख देते हैं तो इसको आपका क्या आता है ये 11.2 किलोमीटर पर आवर। और विशेष बात यह है, देख लीजिए कि यह वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा है, यह वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा है। तो आपको मतलब इससे है, ऊपर वाले से मतलब नहीं है। आप मतलब रखिए किससे, v equals to under root two small G और कैपिटल आर, ठीक है। तो ये कहला गया आपका पलायन वेग, ठीक है जी। अगला सवाल, पलायन वेग की परिभाषा भी देख ली, सूत्र भी देख लिया। अगला है 27 डिग्री सेंटीग्रेड को परम ताप में बदलिए। भाई परम ताप मतलब केल्विन तापमान होता है, और केल्विन तापमान में बदलने के लिए T equal to twenty seven plus दो सौ तिहत्तर मतलब कितना हो जाएगा 300 केल्विन, 300 केल्विन तापमान, ये हो जाएगा परम तापमान, ठीक है। अगला नियम दिया है वीन का विस्थापन नियम लिखिए।
वीन का विस्थापन नियम परिभाषित कीजिए।
According to 11th, 12th notes in Hindi, Veena ka Visthapana Niyama, Jaba Kisi Vastu ka Tapa Badaya Jata Hai de Vastu se Utsarhita Urja ke Adhikatama Mana ke Bada Ora Adhika Tapa Barhain Para Taranga Dairdhya Gatati Jati Hai Tatha Dai Gai Tapa Para Isa Taranga Dairdhya ka Mana Parama Tapa ke Vyakramanupati Hota Hai, Is Hai Veena ka Niyama Kahate Hai.